Hello friends, welcome back to my channel. तो चलिए हम जो है Child Health Nursing के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देख लेते हैं। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो है I M N C I strategy में पीले रंग में वर्गीकरण क्या इंगित करता है? तो इसका ऑप्शन है कोई उपचार नहीं, घर पर उपचार, स्वास्थ्य केंद्र पर उपचार, उच्च स्वास्थ्य केंद्र पर केंद्र को रेफरल। तो सबसे पहले ये जान लेते हैं कि I M N C I क्या है। यह जो है integrated management of neonatal and child illness इसका फुल फॉर्म होता है। और यह एक जो है बच्चों के स्वास्थ्य और कल्याण पर केंद्रित है। इसका जो उद्देश्य है मृत्यु दर को कम करना, बीमारियों और विकलांगता को कम करना, ठीक है, पाँच साल से कम आयु के बच्चे के स्वास्थ्य और वृद्धि को बढ़ावा देना है, ठीक है।
I M N C I जो है आपका, ये इंडिया में 2003 में जून में स्टार्ट हुआ और 2010 तक 223 कंट्रीज़ में ये ए, मतलब इसका ये, ये जो है इस प्रोग्राम को फॉलो कर किया जाने लग गया। इसमें जो है I M N C I में आपका थ्री कलर्स कोड है, पिंक, येलो और ग्रीन, ठीक है। पिंक कलर जो है पेशेंट रिक्वायर्ड अर्जेंट हॉस्पिटलाइजेशन, मतलब कि पिंक कलर में जो है बच्चा जो है उसको तुरंत हॉस्पिटलाइजेशन करने की ज़रूरत है। गिव प्री रेफरल ट्रीटमेंट, उसको तुरंत जो है एक अच्छे जगह पर रेफ़र करके उसका ट्रीटमेंट शुरू करना है। रेफ़र अर्जेंटली टू हॉस्पिटल, मतलब कि जब हो सकता है कि पीएचसी में बच्चा आया है तो उसको तुरंत जो है रेफ़र करके और हॉस्पिटलाइजेशन करने की ज़रूरत है। तो ये पिंक कलर जो है ये बताता है। येलो कलर जो है स्पेसिफिक मेडिकल ट्रीटमेंट, यहाँ पे जो है स्पेसिफिक मेडिकल ट्रीटमेंट उसको देना है, उसको दवाइयाँ, एंटीबायोटिक ये सारे प्रोवाइड करना है, एडवाइसेस देना है। As you do in your OPD और क्लिनिक, ओपीडी में और क्लिनिक में इसके बारे में बताना है, जो कि आप ओपीडी में और क्लिनिक में कर सकते हैं। ग्रीन कलर जो है ये simple advice on home management, मतलब घर पे जो है आप क्या-क्या उसको कर सकते हैं उसके बारे में बताना है। और may require some home made safe remedies, और उसको जो है उसको कुछ इम्यूनिटी के लिए या फिर उसके अगर उसको कुछ खर सर्दी है या कुछ है तो उसके उसके उपचार के लिए होम घर पे ही कुछ औषधियों के बारे में बताना है, जिससे कि उसको क्या हो सकता है कि वो सारे तकलीफ़ें दूर हो जाए। तो ये सारे जो है आपके I M N C I में आते हैं तीन कलर में। अब जो है हम लोग ये देख लेते हैं कि हमारा क्वेश्चन का जो है वो क्या कहा जा रहा है। तो जो यहाँ पे येलो जो है वो क्या बता रहा है, पीले रंग का क्या बता रहा है, तो कोई उपचार नहीं, तो ये इसका आंसर नहीं है। घर पर उपचार, घर पर उपचार जो है वो ग्रीन कोड बताता है। स्वास्थ्य केंद्र पर उपचार, स्वास्थ्य केंद्र पर उपचार, और आपका डी जो है उच्च स्वास्थ्य केंद्र को रेफरल। उच्च स्वास्थ्य केंद्र को हम लोग कब रेफर करते हैं, जब पिंक कलर कोड रहता है। तो इसका जो है आपका आंसर जो होगा वो सी होगा, सही आंसर। तो चलिए नेक्स्ट जो है क्वेश्चन को हम लोग देख लेते हैं। International Conference on Population Development at Cairo in 1994 की अनुशंसा पर भारत सरकार द्वारा प्रारंभ राष्ट्रीय कार्यक्रम है। तो इस क्वेश्चन तो कैरो में जो है आपका आ, कोई प्रोग्राम किया गया था और जिसमें कि आपका International conference on population development, तो उसमें जो है आपका ये जो है प्रोग्राम वो कब हुआ था? तो 1994 में हुआ था और इसमें जो है 179 जो है गवर्नमेंट्स जो है वहाँ पे सम्मिलित हुए थे, ठीक है। और इसके बाद जो है भारत सरकार द्वारा प्रारंभ अंदर अंतर्राष्ट्रीय कार्यक्रम, तो इसके बाद जो है आपका कौन सा कार्यक्रम जो कि भारत में शुरू किया गया? तो हमारा जो है क्या कार्यक्रम शुरू किया गया? तो ये जो है आपका आरसीएच जो है, मतलब रिप्रोडक्टिव चाइल्ड हेल्थ जो इस जिसे कि कहते हैं, ये शुरू किया गया, जो कि वहाँ पे जो है कैरो में जो हुआ था 1994 में। उसके बाद जो है इंडिया में इन 1997 में जो है आपका ये प्रोग्राम आरसीएच शुरू किया गया और 15 अक्टूबर, इसका भी डेट आप जान लीजिए, 15 अक्टूबर को आरसीएच प्रोग्राम जो है आपका शुरू किया गया और इसमें जो है आपका रिप्रोडक्टिव चाइल्ड हेल्थ के ऊपर में काम किया जाता है, ठीक है। तो ये इसका सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट जो है हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन क्या है। भी आपका आरसीएच प्रोग्राम में माँ एवं बच्चे से संबंधित विभिन्न कार्यक्रम को संबंधित कर दो नई सेवाओं को जोड़ा गया, जिनमें से एक सेवा है, ठीक है। तो आरसीएच प्रोग्राम में जो है आपका जो दो नए सेवाएँ शुरू हुए हैं उसमें से एक सेवा जो है आपका किशोर स्वास्थ्य जो है आपका एक सेवा है, ठीक है। तो इसका आंसर जो होगा आपका किशोर स्वास्थ्य होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को चलिए हम लोग देख लेते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है, स्तनपान को प्रोत्साहित करने एवं बोतल फीडिंग को हतोत्साहित करने हेतु भारत सरकार द्वारा चलाया गया कार्यक्रम है। तो स्तनपान को जो है बढ़ावा देने के लिए जो है बेबी फ्रेंडली हॉस्पिटल इनिशिएटिव जो है प्रोग्राम शुरू किया गया और इसमें जो है बॉटल फीडिंग को कम करके और यहाँ पे स्टाफ जो है वो ट्रेंड किए गए हैं और बेबी फ्रेंडली हॉस्पिटल इनिशिएटिव का जो है दस पॉइंट्स है उनको फॉलो करके जो है ब्रेस्ट फीडिंग को आ, को प्रोत्साहित किया जाता है और जो है आपका बॉटल फीडिंग को जो है उसको डिक्रीज़ करना है क्योंकि उससे जो है इलनेसेस होते हैं। तो इसलिए जो है बेबी फ्रेंडली हॉस्पिटल इनिशिएटिव जो है ये इसका आपका बी आंसर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम को पूर्व में किस नाम से जाना जाता था? यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम जो है वो हमारा जो है 1974 में शुरू हुआ और इसको जो है एक्सपेंडेड प्रोग्राम्स ऑन इम्यूनाइजेशन के नाम से जाना जाता है, एक्सटेंडेड प्रोग्राम ऑन इम्यूनाइजेशन के नाम से जाना जाता है। तो इसका जो है आंसर होगा EPI, extended programme on immunisation, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं हम लोग। तो नेक्स्ट जो है हमारा जो है क्वेश्चन है, राष्ट्रीय बाल नीति की घोषणा कौन से वर्ष में की गई? राष्ट्रीय बाल नीति की घोषणा जो है आपका 1974 में की गई थी, जो आपका ऑप्शन बी है, 1974 में राष्ट्रीय बाल नीति की घोषणा की गई थी। नेक्स्ट जो है हमारा क्वेश्चन देख लेते हैं, राष्ट्रीय वाहक
जनित मतलब वेक्टर बॉर्न डिजीज़ जो है रोग नियंत्रण कार्यक्रम में सम्मिलित नया रोग है। आ, मतलब ये सारे जो है वेक्टर बॉर्न डिजीजेज है, मतलब कि ये दूसरे जीवों से होते हैं, एंथ्रोपोड से होते हैं। इसमें जो है आपका न्यूली जो है आपका डेंगू को भी ऐड किया गया है। डेंगू जो है ये भी आपका वेक्टर बॉर्न डिजीजेज में आते हैं, क्योंकि डेंगू भी जो है ये भी मच्छर के द्वारा ही होता है। ओके, then next जो क्वेश्चन है, यूनिसेफ के सहयोग से डब्ल्यू एच ओ द्वारा बच्चों की सामान्य बीमारियों के प्रबंधन हेतु विकसित रणनीति है। तो यूनिसेफ के मतलब हेल्प से डब्ल्यू एच ओ ने जो बच्चों के लिए जो प्रबंधन किया है, उनके विकसित करने के लिए रणनीति जो बनाई है उसका नाम पूछा जा रहा है। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं। I M C I, I M C I जो है इसका फुल फॉर्म होता है integrated management of childhood illness, ठीक है। इसमें चाइल्डहुड इलनेस के बारे में है। Then next जो है B F H I, B F H I जो है बेबी फ्रेंडली हॉस्पिटल इनिशिएटिव, ये ब्रेस्ट फीडिंग पर किया जाता है। I M N C I जो है ये चाइल्डहुड इलनेस के ऊपर में किया जा रहा है। ये तो आपका बी जो है बेबी फ्रेंडली हॉस्पिटल इनिशिएटिव, ये ब्रेस्ट फीडिंग का आ, को रोकने के लिए, बॉटल फीडिंग को रोकने के लिए, ब्रेस्ट फीडिंग को प्रमोट करने के लिए है, ठीक है। और आर सी एच जो है reproductive child health, maternal and child health का के ऊपर ये है। और I M N C I, I M N C I का फुल फॉर्म होता है integrated management of neonate and childhood illness. Neonates भी और चाइल्डहुड इलनेस इसमें दोनों पे किया जाता है। बट यहाँ पे जो हमारा क्वेश्चन जो पूछा जा रहा है वो बच्चों के ऊपर सिर्फ बोला जा रहा है। इसमें न्यूनेट्स का कोई भी के बारे में नहीं बोला जा रहा है, मदर के बारे में नहीं बोला जा रहा है, ब्रेस्ट फीडिंग के बारे में नहीं बोला जा रहा है। तो यहाँ पे जो है आपका जो है ये I M C I जो है ये इसका आंसर होगा, क्योंकि इसमें जो है integrated management of childhood illness के बारे में सिर्फ कहा जा रहा है। तो इसका आंसर आपका होगा I M C I, ठीक है। बाकी सब में जो है आपका जो सी ऑप्शन है इसमें जो है मदर का आ गया, जो डी है उसमें न्यूनेट आ गया, एंड बी तो है ये आपका ब्रेस्ट फीडिंग को बढ़ावा देने के लिए है, तो ये उसका आंसर होगा ही नहीं, इसका आंसर होगा I M C I, ठीक है। Then next जो है हम लोग देख लेते हैं नेक्स्ट। किसी लिम्ब का शरीर के मध्य रेखा की ओर गमन क्या कहलाता है? तो लिम्ब का शरीर के मध्य रेखा की ओर गमन, तो सबसे पहला ऑप्शन जो है वो है आपका फ्लेक्शन। फ्लेक्शन में क्या होता है कि जो अगर आपका हाथ है मान लीजिए इस तरह से, तो आप उसको जब मोड़ रहे हो, उसको अपनी बैंड कर रहे हो, तो ये आपका फ्लेक्शन कहलाएगा। और उसी फ्लेक्शन का अपोजिट होता है आपका एक्सटेंशन, कि मतलब जिस तरह से आपने अपने हाथों को इस तरह से मोड़ा था, वापस आप उसी जगह पे उसको ला रहे हो, तो ये आपका एक्सटेंशन कहलाएगा। फ्लेक्शन का अपोजिट आपका एक्सटेंशन होता है, ठीक है। देन आपका नेक्स्ट है एबडक्शन। एबडक्शन का मतलब होता है away from the mid line of the body. शरीर मान लीजिए ये आपका शरीर है, इस तरह से आपका बॉडी, ये आपके आपके शरीर है, ये मान ये है ना, ये शरीर है आपका और आपके ये लिम्स हैं, तो इस इस तरह से आप अपने लिम्स को दूर लेके जा रहे हो तो ये आपका एबडक्शन कहलाएगा, ठीक है। और उसी तरह से एबडक्शन का अपोजिट होता है एडक्शन, मतलब कि आप अपने शरीर को आपके अपने के जो हैंड्स हैं उसको यहाँ से आप और अपने बॉडी की तरफ लेके आ रहे हो तो वो आपका एडक्शन कहलाएगा, ठीक है। तो आपका इसका सही आंसर जो है आपका एडक्शन होगा, जो इसमें कि क्या होता है आपका कि आपका शरीर के तरफ यहाँ पे लिखा हुआ है अपने शरीर के मध्य रेखा की ओर गमन क्या कहलाता है, तो एडक्शन कहलाता है, ठीक है।